Hello everyone and welcome to GS fighters. दोस्तों आज है 12 नवंबर और 12 नवंबर के लिए जितने भी current affairs के प्रश्न बनेंगे हम उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, और वीडियो पसंद आता है आप लाइक कर सकते हो। अगर इस वीडियो के लेक्चर की जो PDF है आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, उस लिंक पर क्लिक कीजिए, टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, वहां पर बहुत सारी PDF आपको निःशुल्क मिल जाएंगी। ओके जी, हाल ही में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किस तिथि को सेलिब्रेट किया गया है? National education day. आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं और मैं सही ऑप्शन पर क्लिक करने जा रहा हूं। ऑप्शन नंबर डी यानी इलेवेंथ ऑफ नवंबर को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं नेशनल एजुकेशन डे। एक्चुअली ये जो दिन है ये बर्थ एनिवर्सरी है हमारे जो पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे, आज़ाद भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, उनके प्रयासों को शिक्षा के क्षेत्र में इंगित करने के लिए ये दिन को हम राष्ट्रीय शिक्षा दिवस को सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, देश के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने किस स्थान पर मिट्टी कैफे, मिट्टी कैफे का उद्घाटन किया है? आपके ऑप्शंस हैं सुप्रीम कोर्ट, प्रगति मैदान, अमृत उद्यान या फिर इंडिया गेट के समीप। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के परिसर में ही मिट्टी कैफे का उद्घाटन किया है हमारे पचासवें मुख्य न्यायाधीश। कौन से हैं? पचासवें मुख्य न्यायाधीश है जिनका नाम है डी वाई चंद्रचूड़, धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ इनका नाम है। सुप्रीम कोर्ट की बात करें हम, ठीक है जी, अगर हम सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो भारतीय संविधान के भाग पांच में आर्टिकल नंबर 124 से लेकर 147 तक, यानी 124 से 147 तक सुप्रीम कोर्ट का उल्लेख मिलता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया आपको मिलेगा न्यू दिल्ली के अंतर्गत। ठीक है जी, प्रेजेंट में देखा जाए तो इसमें thirty one plus one, sorry thirty three plus one जो है न्यायाधीश हैं, 33 न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश हैं। ठीक है, कौन है वो? डी वाई चंद्रचूड़। चलिए अगला प्रश्न है, भारत और किस देश की नौसेना ने बंगाल की खाड़ी में बोंगो सागर दो, दो हज़ार तेईस यानी बोंगो सागर 23 नामक युद्ध अभ्यास संपन्न किया है? आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं, बट ये कॉमन सेंस का प्रश्न है। बोंगो सागर यानी कि बांग्लादेश और भारत जो है ये एक बाइलेटरल एक्सरसाइज है जो कि हर साल भारत और बांग्लादेश के मध्य हर साल होती है। ठीक है जी, और अभी प्रेजेंट में ये जो एक्सरसाइज है इसका थर्ड एडिशन कंप्लीट हुआ है और ये हुआ है मोंगला पोर्ट जो कि बांग्लादेश में है वहां पर। ठीक है जी, चलिए।
अगला प्रश्न देखिए आप लोग, चर्चा में रहे किस राज्य के रंगिया और मारियानी, रंगिया और मारियानी रेलवे स्टेशन है, इनको ईट राइट स्टेशन का प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है। देखिए ईट राइट प्रमाण पत्र जो है एफ एस एस ए आई यानी कि food safety standard authority of India के द्वारा ये जो प्रमाण पत्र है दिया जाता है ऐसे स्टेशनों को जहां पर खाने की सुविधा और स्वच्छता अच्छी उच्च गुणवत्ता वाली होती है उन स्टेशंस को, ठीक है जी। और ये जो स्टेशंस हैं रांगिया और मारियानी रेलवे स्टेशन, ये असम के दो स्टेशंस हैं, इनको ये ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट अभी मिला है। एफ एस एस ए आई की बात करें हम तो इसके प्रेजेंट में अध्यक्ष हैं श्री सुधांश पंत हैं इसके अध्यक्ष, और इसकी जो स्थापना होती है food safety and standard act के तहत, जो कि हमारा 2006 में एक्ट लाया गया था, उसके तहत वर्ष 2008 में यानी 5 सितंबर 2008 को फसाई यानी कि एफ एस एस ए आई की स्थापना होती है। ध्यान रखना, इसकी फुल फॉर्म है food safety standard authority of India. चलिए अगला प्रश्न पढ़िए आप लोग। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के अनुसार किस देश में टीबी के मामलों में कमी देखने को मिली है? डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अभी एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें कि भारत ऐसा देश बना है जो जिसमें टीबी के मामलों में कमी देखी गई है। और एक चीज़ और याद रखिए कि भारत जो है 2025 तक उसका टारगेट है भारत का कि हम लोग टीबी मुक्त बन जाएंगे, ठीक है जी। और डब्ल्यू एच ओ की बात की जाए तो इसके जो हेड हैं, डब्ल्यू एच ओ के जो हेड हैं प्रेजेंट में टेड्रोस गैब्रियल हैं, और डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1945 में होती है, ठीक है जी। और इसका हेडक्वार्टर आपको स्विट्जरलैंड की कैपिटल जेनेवा में मिल जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है हमारा नेशनल ह्यूमन राइट इंस्टीट्यूशन यानी कि नेशनल ह्यूमन राइट जो संस्थान है उसका अभी चौदहवां सम्मेलन हुआ है, आपको बताना है कहाँ संपन्न हुआ है ये। स्वीडन, ओस्लो, स्टॉकहोम या कोपेनहेगन। देखिए डेनमार्क की कैपिटल है कोपेनहेगन, वहां पर ये संपन्न हुआ है हमारा नेशनल ह्यूमन राइट इंस्टीट्यूशन का चौदहवां संस्करण, ठीक है जी, ध्यान रखना इसको। और इसको संबोधित किया है हमारे नेशनल ह्यूमन राइट जो कमीशन है हमारा, उसके अध्यक्ष जो हैं प्रेजेंट में अरुण मिश्रा साहब, उन्होंने इसको अभी संबोधित किया है, ठीक है। और हमारा इंडिया का जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है उसकी स्थापना होती है 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे यानी कि 1993 को इसकी स्थापना होती है। ध्यान रखिए नेशनल ह्यूमन राइट इंस्टीट्यूशन का चौदहवां संस्करण जिसका जो है आयोजन अभी कोपेनहेगन में हुआ है, उसको संबोधित किया है हमारे नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के अध्यक्ष अरुण मिश्रा साहब ने। ओके, अगला प्रश्न है, हाल ही में आईसीसी ने किस देश के क्रिकेट बोर्ड को वहां के सरकारी हस्तक्षेप के चलते तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है? आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने जो है श्रीलंका के क्रिकेट बोर्ड को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। एक्चुअली यहाँ पर इनकी जो गवर्नमेंट है उसका हस्तक्षेप इसमें बढ़ता जा रहा था यहाँ के क्रिकेट बोर्ड में, तो आईसीसी ने ये डिसाइड किया कि उसको अभी प्रभाव, तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया जाता है। श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड को ध्यान रखना। और यहाँ की जो कैपिटल है आपको मिल जाएगी श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे, श्रीलंका की कैपिटल है। और प्रेसिडेंट यहाँ के रानिल विक्रमसिंघे हैं और प्राइम मिनिस्टर यहाँ के हैं दिनेश गुणवर्धेना को। ठीक है जी। अगला प्रश्न है, भारत के किस पड़ोसी देश में उत्तरी कोरिया यानी कि जो नॉर्थ कोरिया है उसने ये डिसाइड किया है कि वो अपना राजनयिक मिशन बंद करना चाहता है। और हमारा ये जो पड़ोसी देश है, भारत का पड़ोसी देश नेपाल है, नेपाल में जो उत्तरी कोरिया का राजनयिक मिशन था उसको बंद करने की, और जो नॉर्थ कोरिया है यहाँ के जो तानाशाह कह सकते हैं हम उनको, किम जोंग उन है। और अच्छा, आप मुझे नॉर्थ कोरिया की कैपिटल कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए, ठीक है जी। नेपाल की कैपिटल आपको काठमांडू मिल जाएगी। रामचंद्र पौडेल यहाँ के प्रेसिडेंट हैं और प्राइम मिनिस्टर साहब हैं यहाँ के Pushpa Kamal Dahal Prachanda. Okay, North Korea की कैपिटल क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। देखिए, अगर आपको कोई चीज़ नहीं आती है तो सर्च किया कीजिए, ठीक है, इससे और भी बहुत सारे पॉइंट्स आपको मिलते रहेंगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में समुद्र में आए ज्वालामुखी के बाद किस देश को एक नया द्वीप मिल गया है? देखिए, एक इस ज्वालामुखी से इतनी मात्रा में लावा निकला था कि वो समुद्र की सतह पर इकट्ठा हो गया और एक द्वीप टाइप का बन गया। और ये देश है जापान। जापान का ही एक द्वीप है, उसके पास में ये ज्वालामुखी फटा था और वहां पर एक और अन्य द्वीप बन चुका है, इतनी मात्रा में यहाँ से लावा निकला है। ठीक है, जापान की कैपिटल टोक्यो मिल जाएगी और यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं फूमियो किशिदा हैं। और यहाँ पर देखिए प्रेसिडेंट नहीं होते हैं, यहाँ पर एक मोनार्की सिस्टम चलता है, यानी राजशाही सिस्टम है। और यहाँ के राजा मिलेंगे आपको नारुहितो। ठीक है जी, जापान के नारुहितो। अगला प्रश्न देखिए आप लोग, हाल ही में राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्थान, राष्ट्रीय जन सहयोग और बाल विकास संस्थान ने किस शहर में पोषण भी और पढ़ाई भी, पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं न्यू दिल्ली, जयपुर, पुणे या फिर इंदौर। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी है। इंदौर में अभी हाल फिलहाल में राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्थान के द्वारा पढ़ाई भी, सॉरी, पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम की शुरुआत हुई है इंदौर में। ओके, और ये जो कार्यक्रम है ये होता है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के तहत पीएम पोषण। ठीक है, आपको पता होगा पीएम पोषण 2.0 के तहत इसका आयोजन हुआ है। ठीक है, इसमें क्या होगा कि जो आंगनवाड़ी केंद्र होते हैं उनमें प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा पर ज्ञान ध्यान केंद्रित किया जाएगा। ठीक है जी, यानी कि हेल्थ पर भी फोकस किया जाएगा और एजुकेशन जो प्राइमरी एजुकेशन होती है उस पर भी फोकस किया जाएगा। ठीक, वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज डबल सेंचुरी लगाने वाले बल्लेबाज बने हैं। डबल सेंचुरी वो भी वनडे विश्व कप में।
और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है, ग्लेन मैक्सवेल हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं। इन्होंने हाल ही में मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में अफगानिस्तान के खिलाफ नौ चौके लगाए और आठ छक्के लगाए और उन्होंने डबल सेंचुरी का जो है खिताब अपने नाम किया है, सबसे तेज डबल सेंचुरी लगाने वाले, वो भी वनडे विश्व कप में, ठीक है। अच्छा, एक नाम और है, उनको याद रखिए और काफ़ी चर्चा में है, एंजेलो मैथ्यू। एंजेलो मैथ्यू जो है श्रीलंका के प्लेयर हैं। ये दुनिया में अब तक के सबसे पहले जो है खिलाड़ी बने हैं जो टाइम आउट हुआ है इनका। एक्चुअली टाइम आउट एक रूल होता है क्रिकेट में कि जब प्लेयर जो होता है, जो ऑलरेडी पिच पर खेल रहे होते हैं, उनमें से एक प्लेयर आउट हो जाता है तो दूसरा प्लेयर को आने के लिए उसको तीन मिनट का समय दिया जाता है और वो तीन मिनट के समय के अंतर्गत अगर पिच पर नहीं पहुंचता है तो उसे टाइम आउट मान लिया जाता है, ठीक है जी। और ऐसे पहले प्लेयर बने हैं एंजेलो मैथ्यू श्रीलंका के। ओके, चलिए, हाल ही में भारत के डीआरडीओ के द्वारा, यानी डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा निम्न में से किस मिसाइल का परीक्षण किया गया है? इस प्रश्न का जवाब बताने से पहले मैं आपसे एक प्रश्न का जवाब चाहूंगा। आपको पता है तब भी लिखिए और अगर नहीं पता है तो सर्च कर कर कमेंट सेक्शन में फिर लिखिए। आपको बताना है डीआरडीओ के प्रेजेंट में चीफ कौन है और डीआरडीओ की स्थापना किस वर्ष होती है, ठीक है जी। देखिए, हाल ही फिलहाल में डीआरडीओ ने एक प्रलय मिसाइल का परीक्षण किया है और ये प्रलय मिसाइल एक बैलिस्टिक मिसाइल है और इसका जो परीक्षण हुआ है ओडिशा के अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया है और इसकी जो मारक क्षमता है साढ़े तीन सौ किलोमीटर से लेकर पाँच सौ किलोमीटर तक ये मारक क्षमता रखती है, ठीक है जी। और सतह से सतह पर मार करने में ये सक्षम है, ठीक है। इसकी स्पीड 2000 किलोमीटर पर आवर्स हो सकती है। ओके, ध्यान रखना, डीआरडीओ ने प्रलय मिसाइल का परीक्षण हाल फिलहाल में किया है। बैलिस्टिक मिसाइल है, सतह से सतह पर मार कर सकती है और साढ़े तीन सौ से 500 किलोमीटर तक दूरी जा सकती है। साथ में स्पीड कैरी कर सकती है ये 2000 किलोमीटर पर आवर्स। ओके, चलिए, आईसीसी वनडे रैंकिंग में दुनिया के नंबर वन बल्लेबाज कौन बने हैं? दुनिया के नंबर वन बल्लेबाज बने हैं शुभमन गिल, ठीक है, भारतीय बैट्समैन हैं शुभमन गिल, दुनिया के सबसे नंबर वन के बल्लेबाज बने हैं आईसीसी वनडे रैंकिंग में। ओके, और ध्यान रखिए आईसीसी ने हाल फिलहाल में श्रीलंका के क्रिकेट बोर्ड को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है due to government interference. Okay, Ibrahim Zadran को भी याद रखिए, अफगानिस्तान के पहले ऐसे बैट्समैन बड़े हैं, बने हैं जिन्होंने किसी भी वनडे विश्व कप में शतक लगाने का रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है, ध्यान रखना अफगानिस्तान के खिलाड़ियों में, ठीक है। और किंग कोहली को भी याद रखिए आप लोग, क्योंकि इन्होंने सचिन तेंदुलकर के उनचास शतकों की बराबरी कर ली है वनडे विश्व कप के इतिहास में, ठीक है जी। चलिए।
राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस का थीम था। देखिए, राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस अभी हाल फिलहाल में मनाया गया है 10 नवंबर को। ठीक है जी, 10 नवंबर को राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस मनाया गया है। आयुर्वेद दिवस को हम जो धन्वंतरी हैं उनकी जयंती पर, ठीक है, सेलिब्रेट करते हैं और ये धनतेरस के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, और केंद्रीय आयुष मंत्रालय के द्वारा इसको सेलिब्रेट किया जाता है और इसकी थीम थी इस वर्ष की Ayurveda for one health. Okay, ध्यान रखिए, राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस 10 नवंबर को मनाया जाता है और एवरी ईयर 10 नवंबर को नहीं मनाया जाता, जब भी धनतेरस होती है, ठीक है, उस दिन को ये मनाया जाता है। ठीक है, राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस की theme Ayurveda for one health है। ओके, अगला प्रश्न है the state of food and agriculture यानी सोफा। हाल फिलहाल में ये जो रिपोर्ट है चर्चा में है, आपको बताना है ये जो रिपोर्ट है the state of food and agriculture, ये जो रिपोर्ट किस संस्था के द्वारा जारी की जाती है। Food and agriculture organisation, United National Environment Programme, World Health Organization, International Monetary Fund. और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये जो रिपोर्ट है the state of food and agriculture जारी की जाती है एवरी ईयर, जो कि ये रिपोर्ट जो है भूख को हराने, पोषण व खाद्य सुरक्षा में सुधार के लिए इंटरनेशनल जो प्रयास होते हैं उनका नेतृत्व करती है। ठीक है, कौन? फाओ यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है, इसकी स्थापना वर्ष 1945 में होती है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको मिलेगा रोम। रोम आपको मिलेगा इटली का एक शहर है। और प्रेजेंट में फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के जो महानिदेशक हैं जैक्स डिऑफ हैं, जो कि सेनेगल के हैं और सेनेगल एक अफ्रीकी कंट्री है। ठीक है, ध्यान रखिए सेनेगल की जो कैपिटल है डाकर है और जो सेनेगल कंट्री है वो अफ्रीकी में, अफ्रीकी कॉन्टिनेंट में आपको मिल जाएगा। ठीक है, इतनी सारी चीज़ें आप याद रखेंगे फाओ के बारे में। और अब याद रखेंगे यूनाइटेड नेशनल एनवायरनमेंट प्रोग्राम के बारे में। इसकी जो स्थापना होती है 1972 में होती है और इसका जो हेडक्वार्टर है आपको केन्या की राजधानी जो है नैरोबी में मिल जाएगा। ठीक है, ध्यान रखना नैरोबी में इसका यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का जो हेडक्वार्टर है वो मिल जाएगा। और प्रेजेंट में इसको हेड कर रहे हैं Inger Andersen, Inger Andersen. Okay, और डब्ल्यू एच ओ के बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं, बट फिर भी देख लेते हैं। टेड्रोस गैब्रियस इसके जो प्रेजेंट में हेड हैं और 1945 में इसकी स्थापना होती है, इसकी डब्ल्यू एच ओ की 7 अप्रैल 1945 को। डब्ल्यू एच ओ का जो मुख्यालय है आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में मिल जाएगा। ठीक है, और हमारा ये I am F जो है, I am F की स्थापना 1945 में होती है और इसकी जो, इसका जो हेडक्वार्टर है आपको वाशिंगटन डीसी यूएसए में मिल जाएगा। और प्रेजेंट में आईएमएफ को हेड कर रही हैं क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। ओके, तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन याद रखेंगे आप लोग। चलिए तो ये था हमारा ट्वेल्थ ऑफ नवंबर का current affairs. आपको वीडियो कैसा लगा है आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। ओके, देखिए त्योहार का समय चल रहा है, आप अपना, अपनों का और उन मासूम जीव जंतुओं का भी ख्याल रखिए जो अपना दुख, अपना दर्द बयां नहीं कर सकते। एक पढ़ा लिखा इंसान वही होता है जो बिना किसी के बयां किए हुए, खासकर जो मासूम जीव जंतु हैं जो अपनी बातों को बता नहीं सकते, है ना, उनको समझ ले बिना कहे, वही एक पढ़ा लिखा इंसान का अर्थ भी होता है। और ध्यान रखिए दीपावली का समय ऐसा होता है जब पॉल्यूशन की समस्या से हर कोई जूझ रहा होता है, बट हम इसको पूरी तरीके से ख़त्म तो नहीं कर सकते, लेकिन इसको कम करने में अपने प्रयासों को जारी रख सकते हैं। ध्यान रखिए उन मासूम जीव जंतुओं का भी। ओके, तो एक बार फिर से GS FIGHTERS की तरफ से आप सभी को, आपके अपनों को, आपके अपने समस्त परिवार को हैप्पी दिवाली, दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।